नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Guddu Maurya Sarp Mitra पर। और आज के वीडियो में हम लोग कोई रेस्क्यू नहीं करने वाले, बल्कि बात करने वाले कुछ तथाकथित स्नैक रेस्क्यूअर्स के बारे में, जो अपने आप को सर्प मित्र बताते हैं और ऐसा दावा करते हैं कि हम लोग सांपों को बचाते हैं। लेकिन वो कहाँ तक बचाते हैं वो तो आज की वीडियो में आप लोग देख ही लेंगे। आज हम लोग उनके बारे में बात भी करने वाले हैं, उनका जो वीडियो है किस तरह से वो रेस्क्यू करते हैं वो भी दिखाने वाले हैं। सबसे पहले तो मैं ये बता देना चाहता हूँ कि उनकी बुराई करने का या फिर उन्हें गलत कहने का ना तो हमें कोई अधिकार है, ना तो हमारा कोई इरादा है। लेकिन जहाँ गलत हो रहा है, जो गलत है उसे गलत कहने का हमें पूरा पूरा अधिकार है। आप सांपों को बचा रहे हैं, बहुत बढ़िया कर रहे हैं। आप कोई पैसा नहीं लेते वो भी बहुत बढ़िया कर रहे हैं, थोड़ा बहुत ले लेते हैं वो भी कोई दिक्कत नहीं है, आपका फ्यूल पेट्रोल लगता है। कुछ लोग हैं जो अपने आप को सर्प मित्र बताते हैं, यानी कि सांपों को बचाने वाला बताते हैं, लेकिन असल में वो कितना सांपों को बचाते हैं ये आप लोग भी देखेंगे वीडियो में और मैं भी आपके साथ में देखूंगा और उस पर बातचीत भी करेंगे। मैं ना तो उन लोगों का नाम लूँगा, ना तो कौन से चैनल पे उनका वीडियो अपलोड है उसका नाम लूँगा, क्योंकि मैं किसी भी तरह से ऐसे लोगों को बढ़ावा नहीं देना चाहता जो कि कहीं ना कहीं रक्षक बन करके हमारे पर्यावरण का, जीव जंतुओं का भक्षण कर रहे हैं। वो कितने हद तक बचा रहे हैं सांपों को ये तो आप लोग खुद इस वीडियो में देखेंगे। मैं उनके वीडियो की थोड़ी सी क्लिप दिखाऊंगा, उसके बाद इस चीज़ पर हम लोग चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले आप लोग क्लिप देखिए कि किस तरह से वो सांपों को रेस्क्यू करने के बाद उसको हैंडल करते वो देखिए, उसके बाद हम लोग आगे की बात करते हैं।
और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं सांप को रेस्क्यू करने के बाद बैग या डब्बे में पैक करने के बजाय उसको ईंट से दबा देते हैं। एक ईंट से मन नहीं भरता तो ये दूसरा ईंट भी ला के रखते हैं। आप लोग देख लीजिए, इतने छोटे से जीव पर इतना भारी और बड़ा ईंट रखना कहाँ तक सही है। सिर्फ इतना ही नहीं, ये उसे बेवजह पैर से मार करके टॉर्चर भी करते हैं। क्यों? क्योंकि इन भाई साहब ने सांप को बचाया है, ये उसके साथ कुछ भी कर सकते हैं। इन्होंने सांप को रेस्क्यू किया है, बचाया भी नहीं कह सकते। इन्होंने सांप को घर से बाहर निकाला है, इसलिए इनका अधिकार बनता है कि वो उसे सर्दी के वक्त ठंडे पानी से धोएं, उसके ऊपर भारी भारी ईंट रखें, पत्थर रखें, उसे अपने पैर से मारें, उसे अपने हाथ से मारें। इनका इतना अधिकार बनता है। तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि हमारा अधिकार सिर्फ और सिर्फ इनको बचाने का होता है, इनको कंजर्वेट करने का, इनको किसी भी तरह से मारने या परेशान करने का अधिकार बिल्कुल भी नहीं होता। अभी आप लोग वीडियो में देखेंगे, ये खुद आगे बताएंगे कि सर्दी का महीना है और ऐसे में सांप ज्यादा चल फिर नहीं पाएगा, लेकिन फिर भी ये सांप को ठंडे पानी से धुल देंगे। अभी आप देखिए बेवजह उसे मार भी रहे हैं। ठंडे पानी से धुलने के बाद मारा इन्होंने, उसके पहले ईंट से दबाया, अभी पता नहीं क्या क्या करने वाले हैं। अभी आप लोग आगे देखेंगे ये सांप के साथ और पता नहीं क्या क्या करने वाले हैं। तो भैया हमें आपसे बस इतना ही कहना है कि आप प्लीज ये सब बंद करो, ये सब सही नहीं है, बिल्कुल भी सही नहीं है, आप बिल्कुल भी सही नहीं कर रहे हैं।
और आप लोग देखिए अभी इतने में इनका मन नहीं भरा है। अभी ये फोन निकालेंगे, सांप के साथ सेल्फी लेंगे और उसके बाद सांप को फिर से मारेंगे। क्यों? क्योंकि इन्होंने सांप को बचाया है, इतना इनका अधिकार बनता है। ये खुद को सर्प मित्र बताते हैं, खुद को सांप को बचाने वाला बताते हैं। अभी आप लोग देखिए ये फोन निकाल करके सांप के साथ सेल्फी ले रहे हैं और अभी जब कुछ लोग इनको सावधान करेंगे कि आप ध्यान दें बात का, तो ये तुरंत से सांप को मार देंगे। सांप को मारना तो जैसे इनके लिए बहुत गर्व की बात होगी, बहुत प्राउड, बहुत प्राउड की बात होगी कि जब जी चाहे तब मार देंगे और बहुत बहादुरी का काम कर रहा हूँ। उसके बाद आप सांप को पैक करने का तरीका इनका देखिए, कितनी क्रुएल्टी से, कितनी निर्दयता पूर्वक सांप को पैक कर रहे हैं। ऐसे में सांप बहुत ज्यादा गुस्से में आएगा और किसी और को भी पाएगा तो बाइट कर सकता है। अभी ध्यान से आप लोग इनकी बातें सुनिएगा, किस तरह से ये बातें करते हैं और खुद को सर्पमित्र बताते हैं।
ये अभी सांप खतरनाक है और जाड़े का दिन भी है और जाड़े के दिन में सांप उतना चल नहीं पाते हैं, न उनका ज़्यादा होता है, ठंड लगती है इनको।
जिनको आपने पहले वीडियो में देखा ही होगा और काफ़ी जो है बहुत सावधानी से जो है पकड़ते हैं सांप को।
तो ये रिपोर्टर जी कह रहे हैं कि बहुत सावधानी से पकड़ते हैं। कितनी सावधानी से पकड़ते हैं वो खुद आपने वीडियो में देखा ही।
दस हज़ार सांपों में से चौथा पांचवा सांप है जो इतना बड़ा है।
अच्छा।
और ये एक गहुअन है, मतलब कोबरा जिसको बोलते हैं, किंग कोबरा, ब्लैक कोबरा, नाजा नाजा, तो ये किंग कोबरा में आएगा, मतलब भूरा कलर का भूरा नाग।
तो इन महाशय के अनुसार ये भूरा सांप है, इसलिए इसे ये किंग कोबरा कहेंगे। यही तो इनकी पहचान है और ये खुद को बताते हैं कि इन्होंने दस हजार सांप पकड़ा है, जिसमें से इतना मोटा ये पहली बार मिला है। आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इन्होंने कितना सांप पकड़ा है और इनका कहाँ तक अनुभव और कहाँ तक इनको जानकारी है।
तो आप लोगों ने देखा सांप को रेस्क्यू करने के बाद वो सांप की पूंछ को ईंट से दबा रहे थे। पहले एक ईंट रखते हैं, फिर उसके ऊपर दूसरी ईंट रखते हैं और न जाने कितने देर तक ऐसे दबाए रखते हैं। ऐसे में सांपों के अंदर कोई इंटरनल डैमेज हो सकता है, मतलब सांपों की बॉडी में कोई इंटरनल डैमेज यानी कि अंदर से उसको घाव बन सकता है और सांप का जो बाकी का जीवन है वो खराब हो सकता है। हम सांपों को बचा रहे हैं, सुरक्षित ढंग से हाथों से उठा के बाहर लेके आ रहे हैं, तो हमें ठीक उसी तरह किसी बैग या फिर डब्बे आप जिसमें कंफर्टेबल है उसमें पैक करना चाहिए और ले जा करके जल्दी से जंगल में रिलीज करना चाहिए। तो आप पहले एक ईंट से फिर दो ईंट से सांपों को दबा करके छोड़ दे रहे हैं, ये कौन सा तरीका है भैया? आप काम करते हैं बेशक बहुत बढ़िया करते हैं, बहुत सही करते हैं, हम आपके काम की सराहना हर बार करते हैं और आपसे उम्मीद करते हैं कि आप अपने कार्यशैली में सुधार लाएंगे। लेकिन इतने तक ही नहीं, पहले तो आपका जब ये पहला वाला वीडियो आया तो हमने इस पर कुछ भी नहीं रिएक्शन दिया, चलो ठीक है हो गया, सबसे होता है भी, हो सकता है आप सीख रहे हैं और चीज़ें धीरे धीरे सीखेंगे। लेकिन उसके कुछ ही दिन बाद एक और वीडियो होता है जिसमें वो शख्स उस सांप को अनावश्यक रूप से मार रहे थे, मतलब किसी सांप को उन्होंने रेस्क्यू किया, उसके बाद शो ऑफ करने के चक्कर में उसको मार रहे हैं। आपको सांपों को नुकसान पहुंचाने का या फिर उन्हें मारने का कोई भी अधिकार नहीं है। आप अगर उनको बचा रहे हैं, सिर्फ इतना आपका अधिकार है। आप उसको सबके घरों में से निकालिए और ले जा करके जंगल में रिलीज कर दीजिए, सिर्फ इतना आपका और हमारा अधिकार है। उनको अनावश्यक तरह से परेशान करने का या फिर थप्पड़ से ऐसे मारने का कोई भी अधिकार नहीं है। तो सबसे पहले आप लोग वो वीडियो क्लिप देखिए, उसके बाद हम लोग आगे की बात करते हैं।
अब आप लोग इस वीडियो क्लिप को जरा ध्यान से देखिएगा किस तरह से ये शख्स बार बार सांप को मार रहा है, बिना किसी कारण के सांप को परेशान कर रहा है और उसे मार दे रहा है। सिर्फ इतना ही नहीं, सांप को परेशान करने के बाद वो उसके शरीर पर अभी ईंट भी रखेंगे। एक ईंट से मन नहीं भरेगा तो दो रखेंगे। पता नहीं इसके अलावा इन्होंने तीन तीन चार चार भी रखा होगा तो हम लोग बता नहीं सकते। आप लोग देख रहे हैं सांप को एक स्थान से दूसरे स्थान तक फेंक दे रहे हैं, अनावश्यक रूप से परेशान कर रहे हैं और उसे गुस्सा दिला रहे हैं। ऐसे में इन्हें भी खतरा हो सकता है। और आप लोग देख सकते हैं इन्होंने पहले ईंट रख दिया है, उसके बाद ये दोबारा से सांप को छेड़ रहे हैं। ईंट रखने के बाद बार बार सांप के शरीर को दबा रहे हैं, टच कर रहे हैं और सांप को अनावश्यक रूप से गुस्सा दिला रहे हैं।
बीस परसेंट जहर से। तो जहर उतना होता नहीं मैं यहाँ जतपुरा में जड़ी पिलाता है एक मला। हाँ। जाता हूँ तुरंत जड़ी पिलाएगा मैं ठीक हो जाता हूँ।
एक और गलत बात, जब हमारा आधुनिक विज्ञान इतना आगे बढ़ गया, हमारा मेडिकल साइंस इतना आगे बढ़ गया है कि सांपों के लिए जब प्रॉपर एंटीवेनम अवेलेबल है, जिससे कि हम लोग अपनी जान को सौ प्रतिशत सुरक्षित ढंग से बचा सकते हैं, वहां पर ये जड़ी पीने और पिलाने की बात कह रहे हैं जो सरासर गलत है। अगर लोग इनको देखते हैं सांप पकड़ते हुए तो जाहिर सी बात है लोग इनकी बात भी मानेंगे और इनकी बात के चक्कर में आकर के लोग जड़ी पीने या पिलाने के चक्कर में पड़ जाएंगे। ऐसे में मासूम लोगों की जान भी जा सकती है।
तो चलिए वीडियो क्लिप में देखा किस तरह से वो सांप को रेस्क्यू करने के बाद फिर वही अपना पुराना तरीका अपनाते हैं और सांप को ईंट से दबा देते हैं। उसके बाद स्टंट करने के चक्कर में, शो ऑफ करने के चक्कर में सांप को ऐसे ऐसे करके थप्पड़ से मारते हैं काफी तेज से। कहीं ना कहीं उसे हर्ट होता है और ऐसे में उसे गुस्सा भी आता है, मतलब सांप को चोट भी लगता है और गुस्सा भी आता है। और सांपों का गुस्सा तो आपको पता ही है, अगर वो ज़्यादा गुस्से में आया था और इनको बाइट कर लेता तो ऐसे में बहुत ज़्यादा वेनम भी इंजेक्ट करता, और जब बहुत ज़्यादा वेनम इंजेक्ट करता तो शायद अस्पताल पहुंचने से पहले कुछ अनहोनी हो सकता था। तो आप लोग प्लीज़ ये सब बंद करें, सांपों को इस तरह से मारना, इस तरह से प्रताड़ित करना बिल्कुल बंद करें। आपको सिर्फ और सिर्फ सांपों को बचाने का अधिकार है, किसी भी तरह से उन्हें परेशान करने का अधिकार नहीं है, जहां तक एकदम जरूरी ना हो। अगर आपसे मजबूरी में सांप को कोई चोट पहुंचती है या फिर गलती से पहुंच जाती है, वहां तक तो चलता है कि ठीक है आप बचा रहे हैं, उनकी सुरक्षा कर रहे हैं, उनका संरक्षण कर रहे हैं, गलती से थोड़ा सा चोट लग गया कोई दिक्कत नहीं। लेकिन आप जानबूझ करके पब्लिक को दिखाने के लिए, शो ऑफ करने के लिए, स्टंट करने के लिए सांप को ऐसे मारे जो कि बिल्कुल ठीक नहीं है। तो बस मैं आपसे यही कहना चाहूंगा कि आप प्लीज़ ये सब बंद करें और जो लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं अगर आप उनको जानते हैं तो ये वीडियो को उनके तक पहुंचाएं। मैं उनके चैनल का नाम इसलिए नहीं लेना चाहता हूं और उनका नाम इसलिए नहीं लेना चाहता हूं कि पहली बात तो ऐसे लोगों को बढ़ावा मिलेगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोग उनको यूट्यूब पे या फिर कहीं भी सर्च करेंगे और उनके चैनल पे जाएंगे तो कहीं ना कहीं उनका जो रीच है वो बढ़ेगा। तो मैं ये बिल्कुल नहीं चाहता। और दूसरी चीज़ कि लोग जाके उनके कमेंट सेक्शन में उल्टा सीधा भी बोल सकते हैं, तो प्लीज़ आप उनको उल्टा सीधा मत बोलिएगा। मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं अगर आप उनको जानते हैं तो इस वीडियो को उनते, उनके तक पहुंचाएं। और मेरी आपसे जिनके बारे में आज की वीडियो उनसे ये रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज़ ये सब बंद करें, क्योंकि हमारा कोई भी अधिकार नहीं बनता कि हम बचाने के बहाने इन जीव जंतुओं को या फिर पर्यावरण को किसी भी तरह से क्षति पहुंचाएं।
आप आप खुद समझदार हैं, आप समझ सकते हैं कि एक ईंट दो ईंट उतने छोटे से जीव के ऊपर उतना भारी वेट रखने के बाद कहीं ना कहीं इंटरनल डैमेज हो सकता है। तो प्लीज़ आप ये सब बंद करें। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर सही लगे तो आप अपने विचार हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी करिएगा और वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। ये वीडियो जो है उन तक जरूर पहुंचनी चाहिए और मैं उनका नाम नहीं लूँगा क्योंकि मुझे नहीं सही लग रहा उनका नाम लेना। बाकी वीडियो में आप खुद उनको देखेंगे और उनकी जो हरकत है उसको जरूर देखेंगे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।